तो hey guys welcome to back in other vlogs my name is Sayan Khan this is watch it's Aryan vlog तो कैसी है मेरी यूट्यूब की फैमिली बताना अपने अपने कमेंट बॉक्स में। और आज वीडियो की शुरुआत हो रही है सीधा मोटो vlog से और बहुत ही अच्छे शांत जगह के साथ। और फाइनली भाई फाइनली मैं बता रहा हूँ आप लोगों को दो घंटा यहाँ वेट करने के बाद अब बारिश बंद हो गया है। तो इसीलिए मैंने जल्दी से जल्दी अपना मोटो व्लॉग सेटअप रेडी किया और भाई व्लॉग शूट करने के लिए मैं निकल गया। क्योंकि सुबह से भाई बारिश होते जा रहा है और आज था संडे और भाई ऑफिस का आज के दिन रहता है हमारा छुट्टी तो इसीलिए मैं एक भी टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। लेकिन बारिश का कुछ और ही था। आ, बारिश के कारण थोड़ा सा व्लॉग हम लोग लेट से शुरू कर दिए। तो इस वीडियो में ना गाइस हम लोग बताने वाला हूँ मैं आप लोगों को NS125 का पूरा इंफॉर्मेशन। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि इस गाड़ी को लिए हम लोगों को पूरा एक साल कंप्लीट हो चुका है। NS125 को हम लोगों को लिए पूरा एक साल कंप्लीट हो गया है और एक साल में हम लोगों ने बहुत सारा इसमें एक्स्ट्रा मॉडिफिकेशन भी करा लिया है, बहुत कुछ हम लोगों ने इसमें एक्स्ट्रा काम करा लिया है। सिर्फ वायरिंग को छोड़ के मैंने बाकी सारा चीज़ इसमें इंस्टॉल करवा लिया है, व्हील कवर से लेके ग्राफिक्स स्टिकर्स और डब्ल्यू पी स्टिकर्स और मतलब कि वाइजर्स, और यहाँ पर हम लोगों ने रेड कलर का रेडियम लगवा लिया है ताकि हम लोगों को नाइट में थोड़ा सा अच्छा दिखे। और अभी हाल ही में मैंने कल के डेट पर मैंने यहाँ पर सस्पेंशन के लिए एक रबड़ लगाया है जिससे हम लोगों को थोड़ा सा लुक वाइज भी अच्छा लगेगा और सस्पेंशन में थोड़ा सा मतलब कि उसमें ज़्यादा जितना धूल धक्कड़ आना चाहिए उतना नहीं आएगा। और व्हील कवर तो आप लोगों को पता ही होगा कि पिछला व्लॉग मैंने व्हील कवर भी लगवा लिया था, ग्राफिक्स भी लगवा लिया था। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि तीन सर्विसिंग के बाद गाड़ी का रिव्यू कैसा है, मतलब कि पहला सर्विसिंग का कॉस्ट, दूसरा सर्विसिंग का कॉस्ट और तीसरा सर्विसिंग का कॉस्ट मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। हालांकि मैंने ये दो सर्विसिंग का वीडियो, दो सर्विस वाला वीडियो है ना गाइस, उसको मैंने पहले अपने चैनल पर डाल चुका है, लेकिन थ्री सर्विस के लिए मैं अपने वीडियोज़ को नहीं बना पाया था कुछ कारण से। इसीलिए आज मैंने सोचा कि क्यों ना रिव्यू के बारे में बताता हूँ आप लोगों को कि तीन सर्विसिंग के बाद इस गाड़ी में मुझे क्या क्या प्रॉब्लमें आई और कितना कॉस्ट आया, और तीन सर्विसिंग के बाद मेरे को फाइनल माइलेज कितना मिल रहा है, स्पीड कितना मिल रहा है, और सारी चीज़ मैं आप लोग को बता दूंगा कि भाई मतलब इस गाड़ी को लेना अभी के समय में सही है या फिर नहीं है, मैं सारा आप लोग को इस वीडियो में बता दूंगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, हम लोग वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो तो गाइस हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहला टॉपिक से। तो पहला टॉपिक ये है कि फर्स्ट सर्विस में कितना कॉस्ट आया था मेरा और फर्स्ट सर्विसिंग मैंने कितना किलोमीटर पर कराया था। तो फर्स्ट सर्विसिंग मैं जल्दी से जल्दी करा लिया था, 900 किलोमीटर में मैंने अपना फर्स्ट सर्विसिंग करवा लिया था इस बाइक का। तो पहला सर्विसिंग का जो कॉस्ट आया था वो आया था फाइव हंड्रेड रुपीज़ ओनली ऑन, मतलब कि फोर हंड्रेड एटी नाइन कुछ था, मतलब कि मैं आप लोग को पूरा एग्जैक्ट बता रहा हूँ, फाइव हंड्रेड रुपीज़ के अंडर में आप लोग का पहला सर्विसिंग हो जाता है, जिसमें आप लोगों को इंजन ऑयल और ऑयल फिल्टर और यहाँ पर का जो रबड़ होता है उसको चेंज करते हैं। बाकी वही नॉर्मल चेकअप होता है फर्स्ट सर्विस में। अब सेकंड सर्विस में आ जाते हैं। तो सेकंड सर्विस में आ, मैंने इसको कराया था, सेकंड सर्विसिंग जो कराया था तो इस गाड़ी का किलोमीटर चल चुका था चार हज़ार। तो मतलब कि सेकंड सर्विसिंग में मैं थोड़ा सा लेट हो गया था तो थोड़ा सा प्रॉब्लम किया।
तो सेकंड सर्विसिंग का जो कॉस्ट आया था ना गाइस, वो आया था साढ़े छः सौ रुपये। मतलब कि एग्जैक्ट मैं आप लोग बताता हूँ, साढ़े छः सौ रुपये आ जाता है सेकंड सर्विसिंग में। सेकंड सर्विसिंग में क्या क्या चेंज हुआ था? इंजन ऑयल हुआ था, ऑयल फिल्टर हुआ था और कुछ मेरी गाड़ी में प्रॉब्लम था, वो सारा चीज़ चेकअप हुआ था, ठीक है। अब उसके बाद मेरे को थोड़ा सा मतलब कि प्रॉब्लम तो नहीं आया, क्योंकि भाई गाड़ी में बीच बीच में थोड़ा सा आवाज़ था, जैसे कि आप लोगों को मैंने पिछले व्लॉग में बताया था। अब मैं आप लोगों को तीसरा सर्विसिंग बताता हूँ। तो इस गाड़ी का मैंने थर्ड सर्विस करवाया है अभी तीन दिन पहले ही। तो थर्ड सर्विस का जो कॉस्ट आया है वो आया है आठ सौ पचास रुपये, मतलब कि साढ़े आठ सौ रुपये का बिल आया है थर्ड सर्विसिंग का। अब थर्ड सर्विस में मैं बताता हूँ आप लोगों को क्या क्या हम लोगों ने इसमें चेंजेस कराया। तो सबसे पहला इंजन ऑयल तो चेंज होता ही है, हर बार हर सर्विसिंग में इंजन ऑयल चेंज करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इंजन ऑयल चेंज हुआ था, ऑयल फ़िल्टर ऑयल फिल्टर होता है यहाँ पास, वो चेंज हुआ था, और एयर फिल्टर एयर फिल्टर आ, मैंने खुद से कराया था, जबकि वो लोग बोल रहे थे कि चल जाएगा, लेकिन मैंने बोला कि मेरे को जल्दी से जल्दी करा लेना है, क्योंकि भाई थोड़ा सा गाड़ी को हम लोग ऑफ रोड भी चलाते हैं, तो उस कारण से मैंने इसका एयर फिल्टर भी चेंज करा लिया। तो एयर फिल्टर और ऑयल फिल्टर और ऑयल फिल्टर, इंजन ऑयल और ऑयल फिल्टर और एयर फिल्टर, ये तीन चीज़ मैंने चेंज करवाया था। स्पार्क प्लग भी चेंज करवाना था, लेकिन वो लोगों के हिसाब से गाड़ी सिर्फ, मैं आप लोगों को किलोमीटर दिखाता हूँ पहले, गाड़ी सिर्फ बोले सात हज़ार किलोमीटर चली है, तो उस कारण से वो लोग चेंज नहीं किए स्पार्क प्लग को। तो दस हज़ार किलोमीटर में मैं इसका स्पार्क प्लग भी आगे चल के चेंज कराऊंगा। अब मैं आप लोग बताता हूँ फाइनल तीन सर्विसिंग के बाद मेरे को एक्स्ट्रा क्या क्या कॉस्ट लगा। तो एक्स्ट्रा कॉस्ट में सिर्फ मेरे को एयर फिल्टर का कॉस्ट लगा, उसके बाद मेरे को गाड़ी में और कोई दिक्कत नहीं था। डिस्क पैड सब सही था, डिस्क ब्रेक तो ऑलरेडी मतलब बहुत सही था, और ब्रेक शू भी ठीक था। गाड़ी में ऐसा कोई मेजर प्रॉब्लम भी नहीं था। हाँ, बस थोड़े मोड़े मतलब प्रॉब्लम आ रहे थे, जैसे कि ये स्विच पर, तो ये स्विच को भी वो लोगों ने अच्छे से देख लिया। तो ये तीन सर्विसिंग करवाने के बाद अब मेरा रिव्यू क्या है मैं आप लोग को बताता हूँ। थ्री सर्विस करवाने के बाद मेरे को ये गाड़ी माइलेज दे रहा है। जब मैंने इस गाड़ी को न्यू न्यू परचेज़ किया था तब इस गाड़ी का माइलेज था, मैंने बहुत सोचा कि माइलेज के ऊपर वीडियो बना देना चाहिए, अब लेकिन मैं बनाऊंगा क्योंकि भाई अब तीन सर्विसिंग के बाद लोग देखते हैं कि माइलेज कितना ओपन होता है, कितना मतलब कि अच्छा रहता है माइलेज इसका। तो फर्स्ट सर्विस से लेने से पहले मैं जब गाड़ी परचेज़ किया था तो उस समय मुझे गाड़ी अच्छी खासी माइलेज दे रही थी, मतलब कि पचास से ज़्यादा का ही माइलेज मिल रहा था मुझे इस गाड़ी पर। फर्स्ट सर्विस होने के बाद थोड़ा सा माइलेज गिरा, बस थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। सेकंड सर्विसिंग होने के बाद थोड़ा सा माइलेज और कम हुआ। अब फाइनल थ्री सर्विस के बाद ये गाड़ी मेरे को 45 का माइलेज दे रही है। 45 में मेरे को सिटी में मिलता है, अगर मैं हाईवे में चलाऊंगा तो शायद मेरे को ज़्यादा भी मिल सकता है। तो ये है इस गाड़ी का फाइनल रिव्यू, मतलब कि फाइनल माइलेज। और माइलेज के लिए ही इस बाइक को लोग ज़्यादातर लेते हैं। और पहली बात तो बहुत ही कम बजट में इतनी अच्छी look wise bike, N S one two five, एक सौ पच्चीस सी सी का इंजन है और पिकअप भी बहुत अच्छा है, साउंड भी अच्छा है, और बाकी लुक वाइज तो पूरा एन एस टू हंड्रेड के जैसा ही है।
और बाकी आप लोग मेरी गाड़ी का लुक वाइज बताना कि कैसा लग रहा है आप लोगों को मॉडिफिकेशन, क्योंकि हमेशा मैं हर वीडियो में अपने मॉडिफिकेशन कराते रहता हूँ। तो मैं एक साल के रिव्यू के हिसाब से मैं आप लोगों को पर्सनली बता रहा हूँ, बहुत ही सही है गाड़ी। अगर आप लोग परचेस करना चाहते हो अभी के समय में तो आप लोग परचेस कर सकते हो। इतनी कम बजट में इतनी अच्छी बाइक है, कोई भी बाइक हो मेंटेनेंस आप लोग अच्छे से रखोगे तो हमेशा आपकी बाइक हमेशा अच्छी रहेगी। और अगर मेंटेनेंस में ध्यान नहीं दोगे तो कोई भी बाइक हो, सुपर बाइक हो या फिर स्पोर्ट्स बाइक हो, वो कहीं ना कहीं दिक्कत जाएगा। तो इसीलिए मेंटेनेंस में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो, तो व्लॉग पर तो ये थी हमारी एक छोटी सी व्लॉग। तो प्लीज़ आप लोग को वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक करेगा, सब्सक्राइब करेगा, बेल आइकन जो आएगा। मिलते हैं हम लोग एक नए दूसरे व्लॉग पर। Thanks for watching.